Welcome back to my channel friends. आज के इस वीडियो में हम ईएनटी का जो है medicalsurgical का ईएनटी का जो टॉपिक है वो है catract. इसके बारे में आज हम देखेंगे कि यह डिसीज़ क्या होती है, क्या कंडीशन है, इसमें जो है कॉज क्या होता है इसका, इसमें साइन सिम्टम्स हमें क्या देखने को मिलते हैं, डायग्नोस्टिक हम क्या टेस्ट करवाते हैं, ट्रीटमेंट क्या होता है, ये सारी जो चीज़ें हैं हम इस वीडियो में देखेंगे। वीडियो लास्ट तक देखिएगा पूरे नॉलेज के लिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और ऐसी और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे डेफिनेशन। catract होता क्या है? तो एनी ओपेसिटी, ओपेसिटी का मतलब क्या होता है? Cloudiness. Means any cloudiness in the lens of the eye that lead to blur vision is known as cataract. Means कि जो लेंस है हमारी eyes का, उसमें किसी भी प्रकार का जो है क्लाउडीनेस कॉज होता है, जिसके कारण क्या होता है, जो हमारा विजन होता है वो क्या होता है, ब्लर होता है। उस कंडीशन को हम बोलते हैं catract. हम इमेज में देख लेते हैं, यहाँ पर ये नॉर्मल आई है और ये आई है विथ catract. आपको यहाँ पर दिख रहा है ये जो लेंस है ये क्या है, बिल्कुल क्लियर है, नॉर्मल लेंस है। आप आंख में भी देखेंगे तो आपको जो है नॉर्मल दिख रही है, बट आपको यहाँ पर आप साइड में देखेंगे तो यहाँ पर क्या है, क्लाउडेड लेंस है। ये जो है पूरा जो लेंस है वो क्या है, क्लाउडेड है, वाइटिश आपको विजिबल हो रहा है। जैसे अगर आप आंख में देखेंगे तो जो यहाँ पर लेंस है वो क्या है, ब्लर आपको वाइटिश दिखेगा, और जबकि यहाँ पर जो है पूरा नॉर्मल लेंस आपको विजुलाइज हो रहा है। अब इस कंडीशन में क्या होता है, नॉर्मल अगर आपका जो आई का लेंस है वो नॉर्मल है तो आपको यहाँ पर इमेज दिख रही है जो सनफ्लावर्स की, वो क्या है, नॉर्मल दिख रही है, विदाउट ब्लर दिख रही है। बट if cataract की कंडीशन अगर है, ब्लर्ड लेंस है, तो जो इमेज है वो आपको इस टाइप ऑफ ब्लर्ड जो है पेशेंट को इमेज जो है वो दिखती है। नेक्स्ट है इसका कॉज। catract का क्या क्या कारण है। पहला है एजिंग फैक्टर, यानी कि अगर जो एज है वो ज़्यादा है तो catract होने की जो संभावना है वो पेशेंट्स में होती है। सिस्टमिक डिसऑर्डर, किसी भी प्रकार का अगर पेशेंट को सिस्टमिक डिसऑर्डर है तो डायबिटीज़, जैसे कि डायबिटीज़ मलाइटस है, तो उसे catract होने का चांसेस होता है। किसी भी प्रकार का आई में अगर ट्रॉमा है या रेडिएशन के कारण भी क्या हो सकता है, catract जो है वो हो सकता है। एक्सेसिव यूज़ ऑफ कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, अगर कोई इंडिविजुअल है जो कि बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स का यूज़ कर रहे हैं या ऐसी कोई उनको डिसीज़ है जिसमें क्या है उनको कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स जो है वो दी जा रही है लॉन्ग टाइम तक, तो उस कंडीशन में भी catract हो सकता है। किसी भी प्रकार का अगर इन्फेक्शन है, जैसे कि जर्मन मीजल्स है, मम्स है, हेपेटाइटिस है या चिकन पॉक्स है, तो इन डिसीज़ में भी क्या हो सकता है, catract हमको पेशेंट में देखने को मिलता है। Next is sign symptoms. Sign symptoms क्या देखने को मिलेंगे जब जो पेशेंट है या जो इंडिविजुअल है उसे अगर catract हुआ है तो। पहला है मोनोक्यूलर डिप्लोपिया।
मोनो ऑक्यूलर डिप्लोपिया का मतलब होता है कि जो पर्सन है, जो इंडिविजुअल है, उसे एक ही आई से क्या हो रहा है, दो इमेजेस जो है वो दिखती हैं, मतलब एक ही ऑब्जेक्ट है वो क्या दिखेगा, डबल जो है दिखेगा। उस कंडीशन को हम मोनोक्यूलर डिप्लोपिया बोलते हैं। नेक्स्ट है फोटोफोबिया। नेक्स्ट है better seen in low light conditions, मतलब कि लो लाइट कंडीशन में जो पर्सन है उसको बेटर देखने को दिखेगा, जो भी विजन है उसका वो प्रॉपर क्लियर रहेगा लो लाइट में as compare to extreme light. No complaint of pain, patient को कोई भी पेन की कंप्लेंट नहीं होगी। क्लाउडी लेंस, यानी कि जो लेंस है वो क्या रहेगा, क्लाउडी रहेगा। नेक्स्ट है डायग्नोस्टिक इवोल्यूशन। डायग्नोस्टिक इवोल्यूशन हम क्या क्या करवाएंगे, मैंने यहाँ पर डायरेक्ट एप्लो, ऑप्थेल्मोस्कोपी जो है वो किया है, मैं आगे बताती हूँ। यहाँ पर ये जो आपको इंस्ट्रूमेंट देखने को मिल रहा है इसका नाम है ऑप्थेल्मोस्कोप। इसके थ्रू हम क्या करते हैं, जो ई एन टी स्पेशलिस्ट होते हैं, जो डॉक्टर्स होते हैं, वो क्या करते हैं, इसके थ्रू क्या करते हैं, जो आई है उसको अंदर से इनर साइड से क्या करते हैं, विजुअलाइज करते हैं। इस प्रोसीजर को हम बोलते हैं ऑप्थेल्मोस्कोपी। मीन्स ऑप्थेल्मोस्कोप का यूज़ करके आई का विजुअलाइज करना, इनसाइड जो है वो विजुअलाइज करने को हम बोलते हैं ऑप्थेल्मोस्कोपी। और इस ऑप्थेल्मोस्कोपी में जो आई है आपको इमेज में दिख रहा है, इस टाइप ऑफ जो है इमेज आई का हमको ऑप्थेल्मोस्कोपी में देखने को मिलता है। नेक्स्ट है स्लिट लैंप एग्जामिनेशन। आपको इमेज में दिख रहा है ये जो मशीन जो है, ये जो मशीन है इसका नाम है स्लिट लैम्प। ये जो मशीन है इसका यूज़ किया जाता है आई की जो, अ, इनर साइड है उसको विजुअलाइज करने के लिए। जो एंटी स्पेशलिस्ट होते हैं, डॉक्टर्स होते हैं, वो विजुअलाइज करते हैं कुछ भी डिफॉर्मिटी है या कुछ भी जो प्रॉब्लम है आई में, तो वो आई की, आई को देखने के लिए इनसाइड से जो है वो विजुअलाइज करते हैं। इस एग्जामिनेशन जो, अ, करते हैं इसे हम स्लिट लैम्प एग्जामिनेशन बोलते हैं। नेक्स्ट है स्लेनन, स्नेलन विजुअल, विजुअल, अ, एक्टिविटी टेस्ट। आपको यहाँ पर जो चार्ट देखने को मिल रहा है ये है स्नेलन चार्ट। इस स्नेलन चार्ट का यूज़ किया जाता है एक्टिविटी, अ, जो है पेशेंट को कितना विजुअलाइजेशन है प्रॉपर, कितना वे-, जो पेशेंट है या जो इंडिविजुअल है वो प्रॉपर विजुअलाइज कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है, वो सारी चीज़ें जो है उसको, अ, चेक करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है कॉम्प्लिकेशन। catract का अगर ट्रीट प्रॉपरली ना किया जाए तो क्या कॉम्प्लिकेशंस फर्दर देखने को मिल सकते हैं, तो ब्लाइंडनेस जो है वो पेशेंट को हमेशा के लिए जो पेशेंट है वो उसका जो विजुअल है वो इम्पेयर्ड हो सकता है, ब्लाइंडनेस जो है वो कॉज हो सकती है। नेक्स्ट है सर्जिकल मैनेजमेंट। पेशेंट को सर्जिकल क्या-क्या मैनेजमेंट करते हैं ड्यूरिंग the cataract, तो सबसे पहली जो सर्जरी है उसका नाम है इंट्राकैप्सुलर एक्सट्रैक्शन।
इसमें क्या होता है, it is the removal of whole lens including the capsule that surrounded. Intra capsular extraction में क्या होता है, ये एक ऐसी सर्जरी होती है, ऐसा सर्जिकल प्रोसीजर होता है जिसके अंदर क्या करते हैं, जो लेंस है वो पूरा लेंस को क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं, इंक्लूडिंग जो कैप्सूल होता है उसको भी साथ में क्या कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं। जो सेकेंड सर्जरी है वो है extra capsular extraction. Extra capsular extraction में क्या करते हैं कि जो लेंस होता है सिर्फ उसी को क्या करते हैं, the cataract alone is removed leaving the lens capsule behind the support the remaining lens tissues. Means कि जो catract है सिर्फ उसी को क्या करते हैं, रिमूव किया जाता है, जो ब्लड लेंस है सिर्फ उसी को रिमूव किया जाता है। फर्दर जो लेंस का कैप्सूल है उसको क्या किया जाता है, रिमूव नहीं करते हैं, ताकि क्या हो, लेंस टिश्यूज़ को प्रॉपरली सपोर्ट मिल सके। मुझे उम्मीद है आपको यह catract टॉपिक क्लियर होगा। अगर आपको इसमें कुछ भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।